माशाला जी ये अद्रक की फसल लगाई हुई जी ये मल्चिंग की उपर से डट साब ने माशाला बड़े अच्छे ग्रोध कर रहे हैं पोदें ये सब में जो है ना ये काफी जगा पर जो है ये देखिए अच्छे डट साब ये बताएं कि ये कितनी देर होगी मल्चिंग की हुई ये हमने 28 मार्च को लगाया था अच्छा 28 मार्च को अच्छा 28 और उसके फोरण बात हमने इसके पर मल्चिंग कर दी थी मेरा नजरिया जो है ना बाकी लोगों से बिलकुल मुख्तलिफ है मैं ये कहता हूँ कि देखें एक दिन हमने इसको कमर्शली क्रोव करना है वैरी गुड ठीक है आप कहते हैं कि दरख्टों के साएं में लगाए इसके दरख्ट कहां से लाएं कि जिसमें के नीचे कमर्शली इग्रोव कर सके प्लकुल ठीक है पहली बात दूसरी बात ये है कि आप कहते हैं इसका ग्रीन आउस बनाएं जैसे यूब रिसर्च वालों ने बनाया जी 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 वो तो गूर्मेंट का इदारा है उसके पास करोडों रुपए के फंड है और जिनके पास नहीं है वो फिर जो है न एक आम काश्टकार एक आम बंद कैसे वो अफूर्ड करेगा और लगाएगा यूब वोला ने नहीं ते जो थो है ना इसको मेंगातरीन कर दिया ना वो करके उसके ब्रेस का आदारा है мор Labsान तो नहीं कर सकता वो. कमर्शल इदारा नहीं है हमने तो कमर्शली सोचना है मैं यह कहता हूँ कि बिल्कुल चीपस टेकनालोजी पर जाएं बिल्कुल ठीक है उसके लिए देखें यह मैंने इस तरह इसके बैट्स बनाए और यह सारा लगा यह च्छे मर्गे में साड़े बारा सौ पौदा लगा हाँ जी इसको ग्रो करने के लिए तो फिर यह आइंदा साल में मेरा ख्याल है कि हर बंदे को इस टेकनालोजी के उपर जाना चाहिए और मेरे तजर्बे से फाइदा उठाना चाहिए और आपके तो जो है ना वैसे भी जो है एक तरफ जो है आपका फाम उस बना हुआ लूज आ अब मैंने सुखाए सीड करीदने के कोई खर्च नहीं किया बिलकुल थीक है बिलकुल थीक है बिलकुल थीक तो इस तरह हम लो कास्ट के उपर तजर्बा करें उसके बात समझाए तो बड़ स्केल पर चले जाएं बहुर शुक्र जी यह डॉटसब थी को भी दॉ टाइडों पर डाट साब ने बेलें भी लगाई हुई हैं तो उससे भी चाहूं हो जाएगी इन्शाला जजाकर लाजी बहुत शुक्रिया असलाम अलेकुम